हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा पैटर्न लेकर आई हूँ और बहुत ही आसान है। बिगनर्स के लिए बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। अगर आप बिगनर्स हैं तो इस पैटर्न को बहुत ही आसानी से बना लेंगे। तो ये नीचे से हमने बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ से हम इस पैटर्न को हम रॉन्ग साइड से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि छः सिलाइयाँ हम बनाएंगे पैटर्न में। तो छः सिलाइयाँ जो मैं बताऊंगी वो आप पूरा देखिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज़ आपको समझ में नहीं आएगा। तो स्किप करके वीडियो मत देखिएगा। तो यहाँ पे चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ रॉन्ग साइड से फर्स्ट रो। तो फ्रेंड्स, यहाँ से हम बनाएंगे। ये नीचे से हमने बॉर्डर बना लिया है। अब इसके ऊपर से हम पैटर्न स्टार्ट करेंगे बनाना। बहुत ही खूबसूरत बनकर आएगा पैटर्न, बहुत ही प्यारा। तो यहाँ पे ना पहला फंदा, यहाँ पे एक फंदा हम ऐसे स्लिप करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे। अब रॉन्ग साइड से सारे फंदे ऐसे ही उल्टा पर्ल वाइज बुनकर कंप्लीट करेंगे। एक एक फंदे ऐसे सारे फंदे हम उल्टा बनाएंगे इस तरह से, क्योंकि ये रॉन्ग साइड है ना, तो रॉन्ग साइड से सारे फंदे उल्टे बनाएंगे फर्स्ट रो। बहुत ही आसान है और आप इसे, इस पैटर्न को आप लेडीज जैकेट, cardigan, बच्चों के sweater में, किसी भी प्रोजेक्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं, डाल सकते हैं। बनकर बहुत ही खूबसूरत लगता है, बहुत ही प्यारा। आप इसे बच्चों के sweater में, जेंट्स sweater में, बच्चों के कैप में भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो, मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन आल ज़रूर दबाइएगा। आल दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आप आल दबाएंगे तो आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगी। अब हम आते हैं ना रॉन्ग राइट साइड से सेकेंड रो। तो यहाँ पे एक फंदा स्लिप करेंगे, इसके बाद सारे फंदे ऐसे सीधा बनाकर कंप्लीट करेंगे दूसरी सिलाई। बस दो सिलाइयों का पैटर्न है और छः सिलाइयाँ हमें बुनना है, वही छः सिलाई बार बार हमको रिपीट करते जाना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप पूरी वीडियो देख रहे हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं, बताने की कोशिश करूँगी। ऐसे ही सारे फंदे सीधा सीधा फ्रंट लुक से बुनकर कंप्लीट करेंगे। ये दूसरी सिलाई राइट साइड से हमने बुनकर दूसरी सिलाई कंप्लीट कर लिया है। अब रॉन्ग साइड से बनाएंगे ना, तो ये हमारा थर्ड रो बनेगा रॉन्ग साइड से। तो एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से हम वही रिपीट करेंगे, तीसरी सिलाई में सारे फंदे ना उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे।
ऐसे सारे फंदे हम रॉन्ग साइड से उल्टा बनाएंगे। थर्ड रो में सारे फंदे उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारा थर्ड रो कंप्लीट हो गया है। अब हम फ्रेंड्स आएंगे राइट साइड से तो बनाएंगे फोर रो, चौथी सिलाई। ये देखिए तीसरी सिलाई हमने कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे ना एक फंदा स्लिप करेंगे, ऐसे स्टिच को स्लिप करेंगे। अब सारे फंदे ऐसे सीधा बुनकर कंप्लीट करेंगे। पैटर्न अगर आप कोई प्रोजेक्ट में अप्लाई करना चाहते हैं ना तो बहुत ही जल्दी जल्दी बनकर आएगा, क्योंकि उल्टा सीधा बुनाई करना है, चार सिलाइयाँ और दो सिलाइयों में हमारा पैटर्न बनेगा। और पैटर्न हम बनाएंगे दो दो फंदों में, दो दो फंदे में हमारा पैटर्न बनेगा, बहुत ही आसान सा। ये हमने राइट साइड से चौथी सिलाई फोर रो बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब हम आते हैं रॉन्ग साइड से, रॉन्ग साइड से बनाएंगे फिफ्थ रो। तो यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स ध्यान से, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागा करेंगे पीछे। अब जितने भी फंदे बनाएंगे ना बस यही रिपीट करते जाएंगे। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ऐसे धागा पीछे किया हमने ना, अब जाली बनाते हुए ऐसे उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और जाली बनाते हुए उल्टा ऐसे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, जाली बनाते हुए उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। बस ऐसे ही ना फिफ्थ रो में सारे फंदे हम रिपीट कर लेंगे, ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे। यही धागा पीछे करेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। ऐसे सारे फंदे हम बनाकर कंप्लीट करेंगे। इस तरह से। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे और ये इस स्टिच वाला जो हमारा है ना इसको उल्टा बना लेंगे, रॉन्ग साइड है ना। अब ये हमने फिफ्थ रो रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर लिया। अब बनाएंगे राइट साइड से सिक्स रो। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, अब आगे के दो फंदे में ही हमारा पैटर्न बनेगा ना, तो आगे का जो दो फंदा है इसको ऐसे स्लिप करेंगे और इसको भी ऐसे स्लिप करेंगे और ये जो हमारा जाली बना था ना इसको ऐसे खोल देंगे, तो ये दोनों हमारा लंबा बनकर आएगा, थोड़ा ये लंबाई में बड़ा हो जाएगा। ये देखिए बड़ा फंदा। अब ये फंदा जो है ना इसको हम लाएंगे पीछे करेंगे और जो पीछे वाला है इसको हम आगे लाएंगे। ये देख सकते हैं ना दो फंदा, इसको डालेंगे ऐसे सिलाई पे और पीछे वाला फंदा हम ऐसे पहले पहले बनाएंगे और इस फंदे को हम बाद में बुनेंगे ऐसे। ये देखिए ये दो फंदा है ना, दोनों फंदों को हमने ट्विस्ट किया। फिर वही रिपीट करेंगे, एक और ये दो, दोनों फंदों को खोल लिया ना। अब इस फंदे को आगे लेकर आएंगे और ये जो हमारा पीछे फंदा है इसको हम आगे लेकर आएंगे, ऐसे सिलाई पे डालेंगे और सीधा ऐसे दोनों फंदों को बना लेंगे। अब ये दो फंदा जो हमने इसे ट्विस्ट किया है खोल के ना, बस यही हमें बार बार रिपीट करना है और पैटर्न बहुत खूबसूरत बनकर आएगा फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सा है, ईजिली आप इसको बना सकते हैं। अब ये दो फंदा फिर से हमने खोला। अब ये जो आगे फंदा ना इसको हम पीछे लेकर जाएंगे और पीछे वाला आगे लेकर आएंगे। तो इस तरह से ऐसे दो फंदों का हम दो फंदों को ट्विस्ट करके ऐसे एक एक फंदा सीधा बनाएंगे। देखिए देख सकते हैं ना, ऐसे ट्विस्ट करेंगे। फिर से हम वही करेंगे, दो फंदे खोलेंगे और ये फंदा हम लाएंगे पीछे और पीछे वाला लाएंगे हम आगे। अब इन दो फंदों को ऐसे ही सीधा बुन लेंगे। फिर वही रिपीट करेंगे, दो फंदा खोलेंगे ऐसे और ये जो पीछे है ना आगे है उसको पीछे ले जाएंगे और पीछे वाला आगे लाएंगे, दोनों फंदों को ऐसे फिर से हम बनाएंगे सीधा। फिर वही करेंगे, एक और ये दो, दो फंदों को खोलेंगे और ये पीछे वाला हम ना आगे लेकर आएंगे और ये फंदा हम ऐसे सीधा बनाएंगे। फिर यहाँ पे ऐसे दो फंदा खोलेंगे, ये देखिए, फिर ये फंदा हम यहाँ से लाएंगे पीछे और पीछे वाला हम लाएंगे आगे, दोनों फंदों को ऐसे सीधा बना लेंगे। फिर वही रिपीट करेंगे ऐसे और इस फंदे को हम लाएंगे आगे और दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे ऐसे। फिर यहाँ पे दो फंदे सीधा ऐसे खोलेंगे और दोनों फंदों को फिर ऐसे ट्विस्ट करेंगे इस तरह से, एक एक फंदे करके फिर से सीधा बनाएंगे। अब यहाँ लास्ट में हम एक फंदा बचा है ना, तो इसको ऐसे दो फंदों को ऐसे सीधा स्टिच करेंगे।
दो फंदों को ऐसे सीधा स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए पैटर्न हमारा कितना खूबसूरत बनकर आया है। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आसान सा पैटर्न है, इसको आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ना, बहुत ही ब्यूटीफुल बनकर आया है। अब यही हम बार बार छः सिलाइयाँ रिपीट करते जाएंगे ऊपर तक और बहुत खूबसूरत पैटर्न हमारा बनकर आएगा। तो ये पैटर्न हमने ना दो पैटर्न बनाकर हमने रख लिया था। ये देखिए यहाँ पे हमने दो पैटर्न बनाया हुआ है, एक हमने यहाँ पे नीचे बनाया हुआ था और ये एक ऊपर बनाया हुआ था। ये देखिए, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये आपको इसमें जो है इतना खिल के नहीं आ रहा है जितना ये पिंक कलर में आ रहा है। देखिए पिंक कलर में बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो फ्रेंड्स इस पैटर्न को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका, तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, comment में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा, comment में ज़रूर बताइएगा हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। एक और वीडियो मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.